हर हर महादेव आप सभी को आज हम शिव पुरान के रूद्र सहीता के द्वितिय खन के चौदवे अध्याय के बारे में जानेंगे जिसमें दक्ष के यहां माता जगदंबा यानि की मापारवती पुत्री रूप में यानि की सती के रूप में अवतरित हुई तो चलिए श्री समय दक्ष के इस बल्टाव को जानकर मैं भी वहां आ पहुँचा और पूर्ववत उन्हें शान्त करने के लिए सांत्वना देने लगा तुम्हारी प्रसन्यता को बढ़ाते हुए मैंने दक्ष के साथ तुम्हारा सुन्दर स्नेह पूर्ण संबन स्थापित कराया तुम मे मेरी अनुनय के अनुसार अपनी पत्नी के गर्ब से साथ सुन्दरी कन्याओं को जन्म दिया और आलत्स्यरहित हो धर्मादी के साथ उन्स सब का विवाह कर दिया मुनिश्वर मैं उसी प्रसंग को बड़े प्रेम से कह रहा हूँ तुम सुनो मुने डक्ष ने अपनी 10 कन्य कन्याएं विदिपूर्वक धर्म को ब्यादी 13 कन्याएं कश्यप मुनी को दे दी और 27 कन्याओं का विवाह चंद्रमा के साथ कर दिया भूत अंगीरा तथा क्रुशाश्व को उन्होंने दो-दो कन्याएं दी और 64 कन्याओं का विवाह ताक्ष यानि की अरिष्ट नेमी के साथ कल दिया इन सब की संतान परंपराओं से तीनों लोग भरे पड़े हैं अतह विस्तार भय से उनका वर्ण नहीं किया जा सकता कुछ लोग शिवा या सती को दक्ष की जेश्ट पुत्री बताते हैं दूसरे लोग उन्हें मजली पुत्री कहते हैं तथा कुछ अन्य का ध्यान किया साथ ही गदगदवानी से प्रेम पूर्वक उनकी स्तुती भी की बारंबार अंजली बांध नमसकार करके वे विनित भाव से दीवी को मस्तक जुकाते थे इससे देवी शिवा संतुष्ट हुई और उन्होंने अपने प्रण की पुर्टी के लिए मन ही मन यह विचार किया कि अब मैं वीरिनी के घर्ब से अवताल लूँ ऐसा विचार कर वे जगदंबा दक्ष के रदे में निवास करने लगी मुनिश्रेश्ट उस समय दक्ष की बड़ी शोभा होने लगी फिर उत्तम मुहरत देखकर दक्ष ने अपनी पत्नी में प्रसनता घर्बाधान किया तब दयालू शिवा दक्ष पत्नी के चित में निवास करने लगी उनमें घर्ब धारन के सभी चिन्ह प्रकट हो गए तात उस अवस्था में वीरिनी की शोभा बढ़ गई और उसके चित में अधिक हर्ष चा गया भगवती शिवा के निवास के अधि श्रेष्ट क्रियाय संपन्न की उन कर्मों के अनुष्ठान के समय महान उत्सव हुआ प्रजापती ने भ्रामनों को उनकी इच्छा के अनुसाल धन दिया उस अवसर पर वेणिनी के घर्ब में देवी का निवास हुआ जानकर श्री विश्णुवाधी सभी हुई उन सब ने वहां आकर जगदंबा का स्तवन किया और समस्त लोकों का उपकार करने वाली देवी शिवा को बारंबार प्राणाम किया वे सब देवता प्रसंद चित हो दक्ष प्रजापती तथा वेरिनी की भूरी भूरी प्रशंशा करके अपने अपने स्थान को देवी शिवा शिग्र ही अपनी माता के सामने प्रकट हुई उनके अवताल लेते ही प्रजापती दक्ष बड़े प्रसंद हुए और उन्हें महान तेट से देधी प्यमान देख उनके मन में यह विश्वास हो गया कि साक्षात्वे शिवा देवी ही मेरी पुत्री के प्रशा होने लगी और मेग जल बरसाने लगा मुनीश्वर सती के जन्म लेते ही संपोन दिशाओं में ततकाल शांती चा गई देवता आकाश में खड़े हो मांगलिक बाजे बजाने लगे अगनिशालाओं की बुजी हुई अगनिया सहसा प्रज्वलित हो उठी और सब घर्प से साक्षाग जगदंबा को प्रकट हुई देख दक्ष ने दोनों हाथ जोड कर नमस्कार किया और बड़े भक्ती भाव से उनकी बड़ी स्तुती की बुद्धीमान दक्ष के स्तुती करने पर जगन माता शिवा उस समय दक्ष से इस प्रकार बोली जिससे माता विर को ग्रहन करो उस समय दक्ष को ऐसा कहकर देवी ने अपनी माया से शिशु रूप धारन कर लिया और शैशव भाव प्रकट करती हुई वे वहां रोने लगी उस बालिका का रोधन सुनकर सभी स्त्रियां और दासियां बड़े वेक से प्रसनता पूरुवक वहां आ असिकनी की पुत्री का अलोकिक रूप देखकर उन सभी स्त्रियों को बड़ा हर्श हुआ नगर के सब लोग उस समय जैजैकार करने लगे गीत और वादियों के साथ बड़ा भारी उत्सव होने लगा पुत्री का मनोहर मुक देखकर सब को बड़ी ही प्रसनता हुई भाति भाति के मंगल कृतियों के साथ बहुत से बाजे बजने लगे उस समय दक्ष ने समस्त सद्गुणों को सत्ता से प्रशंचित होने वाली अपनी उस पुत्री का नाम प्रसनता पूर्वक उमा रखा तदंतर संसार में लोगों की और से उसके और भी नाम प्रचलित क जो सब के सब महान मंगल दायक तथा विशेश तह समस्त दुखों का नाश करने वाले हैं वीरेणी और महात्मा दक्ष अपनी पुत्री का पालन करने लगे तथा वह शुकलपक्ष की चंद्रकला के समान दिनों दिन बढ़ने लगी द्विजश्रेश्ट बाले अवस्था में भी समस्त उत्तम उत्तम गुण उसमें उस तरह प्रवेश करने लगे जैसे सुकलपक्ष के बाल चंद्रमा में भी समस्त मनोहारेणी कलाएं प्रविश्ट होती है दक्ष कन्या सती सक्षियों के बीच बैठी बैठी जब अपने भाव में निमगन होती थी तब बारं बार भगवान शीव की मुल्टी को चित्रित करने लगती थी मंगल मै सती जब बाल्योचित सुन्दर गीत गाती तब स्थानू हर एवं रूद्र नाम लेकर स्मर्शत्रू शीव का स्मरन किया कलती थी तो यहां पर चौद्वे अध्याय की समाफ्ती होती है कल फिर मिलते हैं तक आप सभी को हर हर महादेर